Hello friends, welcome to my channel जय माता दी। इस वीडियो में आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ संतान सप्तमी की बहुत ही सरल पूजा विधि। जैसा कि नाम से ही प्रतीत होता है कि यह व्रत संतान के लिए किया जाता है। यह व्रत संतान की लंबी आयु, उनके अच्छे स्वास्थ्य और उनके उज्जवल भविष्य के लिए रखा जाता है। जिन लोगों के कोई संतान नहीं है वह भी यह व्रत संतान प्राप्ति के लिए रखते हैं। संतान सप्तमी का यह व्रत भाद्र मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी को रखा जाता है और यह व्रत राधा अष्टमी से एक दिन पहले पड़ता है। जिस जगह भी हम पूजा करेंगे उस जगह को हम शुद्ध कर लेंगे। एक चौकी या पटला पर हम सफ़ेद या लाल या पीला कपड़ा बिछाकर हम भगवान को आसन देंगे। इस व्रत में शिव परिवार का पूजन किया जाता है, तो मैंने पार्थिव शिव परिवार बना करके चौकी पर विराजित कर लिया है। यदि आप पार्थिव शिव परिवार बनाना नहीं चाहते हैं तो आप शिव परिवार की फ़ोटो रखकर भी यह पूजा कर सकते हैं। अब हमने चावल का आसन देकर एक घी के दीपक को विराजित कर लिया है। साथ ही हमने भगवान को धूप दीप दिखा दिया है। अब हम गणेश जी का, शिव जी का और माता पार्वती का गंगा जल से अभिषेक कर देंगे। उसके बाद हम पंचामृत से भगवान का अभिषेक करेंगे। पंचामृत में मैंने दूध, दही, घी, शहद, गंगा जल और शक्कर मिक्स किया है। अब हम फिर से भगवान का गंगा जल से अभिषेक कर देंगे। इसके बाद मैंने गुलाब जल से और इत्र से भी भगवान का अभिषेक किया है। संतान सप्तमी की पूजा में पार्थिव शिव परिवार की पूजा का विशेष फल होता है। तो यदि हो सके आपके पास संभव हो, टाइम हो, तो आप पार्थिव शिव परिवार बनाकर ही पूजा करिएगा। आप ये पार्थिव शिव परिवार इस तरह से बहुत ही सरल विधि से भी बना सकते हैं और अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप फोटो को भी पूजा कर सकते हैं। गणेश जी को और शिव जी को हमने चंदन से तिलक किया है। माता गौरी को हमने सिंदूर अर्पित किया है। साथ ही हमने अक्षत चढ़ाए हैं। भगवान भोलेनाथ को हमने काले तिल और भांग भी अर्पित कर दिया है। भगवान भोलेनाथ को जो सारी चीज़ें प्रिय होती हैं वो सभी इस व्रत में भगवान भोलेनाथ माता पार्वती को अर्पित की जाती हैं। साथ ही हमने गणेश जी को एक हल्दी, एक सुपारी और दक्षिणा स्वरूप कुछ पैसे भी अर्पित किया है। अब हम गणेश जी को धूप खास चढ़ाएंगे। भगवान भोलेनाथ को भी हम धूप खास चढ़ा देंगे और एक धतूरा चढ़ाएंगे। उसके बाद हम भगवान भोलेनाथ को आंकड़े के पुष्प चढ़ाएंगे, आंकड़े के पत्ते, बेलपत्र चढ़ाएंगे। हमारे यहाँ संतान सप्तमी का व्रत तब रखा जाता है जब पुत्र की प्राप्ति हो जाती है। आप यह व्रत पुत्र प्राप्ति या संतान प्राप्ति के लिए भी रख सकते हैं। अब हम आक के पत्ते भी चढ़ा देंगे और भगवान को हम वस्त्र रूपी मौली अर्पित करेंगे। शिव जी को मौली अर्पित करेंगे, भगवान गणेश को हमने मौली अर्पित कर दी है। इसी के साथ हम माता पार्वती को भी वस्त्र रूपी मौली अर्पित करेंगे। इसके बाद एक जनेऊ हम शिव जी को अर्पित करेंगे और एक जनेऊ हम भगवान गणेश को अर्पित करेंगे।
जनेऊ आप कच्चे सूत से भी बना सकते हैं या फिर रेडीमेड जनेऊ भी अर्पित कर सकते हैं। माता पार्वती को हमने एक बिंदी भी लगा दी है और संतान सप्तमी की व्रत कथा की जो पुस्तक होती है उसे भी हम पूजा में ही रख लेंगे। अब हम कुछ सुहाग की सामग्री माता पार्वती को अर्पित करेंगे। ये आप सोलह श्रृंगार भी माता पार्वती को अर्पित कर सकते हैं या फिर अपनी श्रद्धा के अनुसार पाँच सात चीज़ें भी सुहाग की माता पार्वती को आप अर्पित कर सकते हैं। जो हमने भगवान भोलेनाथ के पूरे परिवार की फ़ोटो रखी है उसका भी हम पूजन कर देंगे और एक लाल चुंदरी भी हम पूरे शिव परिवार को अर्पित करेंगे। आपके पास जो भी पुष्प हों आप वो चढ़ा दीजिएगा। फ्रेंड्स, संतान सप्तमी से रिलेटेड सभी वीडियोज आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे। लिंक आपको ऊपर आई बटन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जाकर के आप वह वीडियो देख सकते हैं। अब मैंने एक फूलों की माला पूरे शिव परिवार को अर्पित कर दी है। यदि आपके पास फूलों की माला ना हो तो आप केवल फूल भी भगवान को चढ़ा सकते हैं। अब जो हमारा संतान सप्तमी का कड़ा यानी चूड़ी होती है उसे भी हम भगवान के पास रख देंगे और पूजा के लिए जो मीठी चौदह पूड़ी बनाई जाती हैं उनको भी हम भगवान के पास रख देंगे और इसमें दक्षिणा स्वरूप कुछ पैसे भी हम रख देंगे। पूजा के लिए जो पंचामृत बनाया जाता है इससे हम चूड़ी का इस तरह से अभिषेक कर देंगे। इस तरह से चूड़ी का अभिषेक करने से यह चूड़ी पवित्र हो जाती है और इसे हम भगवान के पास रखते हैं। आप चाहें तो इस चूड़ी को इस तरह से पंचामृत में डुबाकर भी भगवान के पास रख सकते हैं। इसे हम भगवान के चरणों में इस प्रकार से रख देंगे। यदि आपके पास यह चूड़ी नहीं है तो आप कच्चे सूत से या फिर मौली से ये सात गांठ का डोरा बना लीजिए और इसे धूप दीप दिखा करके भगवान के पास ही रख दीजिए। ये सात गांठ का डोरा कैसे बनाना है इसका भी वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। संतान सप्तमी की यह चूड़ी आप अपनी सामर्थ्य के अनुसार सोने, चांदी या फिर तांबे की बनवा सकते हैं। यह चूड़ी प्रति साल बनवाई जाती है। यदि आपके पास सामर्थ्य नहीं है तो आप यह चूड़ी एक बार बनवा लीजिए, बाकी की सालों में आप सात गांठ का डोरा बना करके उसकी पूजा करके उसे पहन सकते हैं। जो हमने चौदह मीठी पूड़ी बनाई हैं उन्हें हम थोड़ा-थोड़ा तोड़ लेंगे और इसमें पंचामृत मिला करके हम भगवान का भोग लगा देंगे। इसके बाद हमने जो संतान सप्तमी व्रत की कथा ली है इसका भी हम पूजन कर देंगे। चंदन से अक्षत चढ़ाएंगे और बाद में यह अक्षत हम भगवान भोलेनाथ को अर्पित कर देंगे। हाथ में हम कुछ पुष्प और अक्षत लेंगे और व्रत कथा को पढ़ना आरंभ कराएंगे, क्योंकि कोई भी व्रत कथा खाली हाथ ना तो पढ़ी जाती है और ना ही सुनी जाती है। आप कोई भी व्रत रखिएगा, उस व्रत की कथा को अवश्य पढ़िएगा या फिर सुनिएगा। अब हम पुष्प और अक्षत शिव जी को और पार्वती जी को अर्पित करेंगे और आरती करेंगे। ये आरती आप कपूर से भी कर सकते हैं या फिर घी के दीपक से भी कर सकते हैं।
अब हम भगवान को पहले आरती देंगे, उसके बाद हम आरती की आचमनी कर देंगे और स्वयं भी आरती लेंगे और परिवार के सभी सदस्यों को भी हम आरती दे देंगे। इसके बाद हम माता पार्वती को सिंदूर दान करेंगे। उसके बाद हम माता पार्वती से सुहाग लेंगे। यदि आपने 5 बार सिंदूर दान किया है तो आपको 3 बार लेना है और यदि आपने 7 बार माता पार्वती को सिंदूर दान किया है तो आपको 5 बार लेना है। 2 बार माता पार्वती पर अपना सुहाग उधार छोड़ना है। आप कोई भी पूजा करिएगा, माता पार्वती से सुहाग अवश्य लीजिएगा। अब हमने जो संतान सप्तमी की चूड़ी को भगवान के पास रखा है, इस चूड़ी को हम उठा लेंगे और अपने हाथों में पहन लेंगे। साथ ही हमने जो धागा रखा है 7 गांठ का, इसे भी हम उठा लेंगे और इसे भी हम अपने हाथों में पहन लेंगे, क्योंकि संतान सप्तमी की यह चूड़ी हर साल बनवाई जाती है। यदि आप चूड़ी नहीं बनवा पा रहे हैं तो इस तरह से आप धागा बनाकर इसकी पूजा कीजिए और फिर इसे अपने हाथों में पहन लीजिए। अब हम भगवान के चरण स्पर्श करके उनसे आशीर्वाद लेंगे। पूजा में हुई भूल चूक के लिए क्षमा प्रार्थना मांगेंगे और अपने संतान की लंबी आयु, उनके अच्छे स्वास्थ्य, उनके उज्जवल भविष्य के लिए प्रार्थना करेंगे। साथ ही हमारे घर में सुख शांति और समृद्धि बनी रहे, इसके लिए भी कामना करेंगे। संतान सप्तमी की चौकी को आप अगले दिन अष्टमी को बढ़ा सकते हैं। जो हमने 14 मीठी पूड़ी रखी हैं उनमें से 7 हमें दान करनी होती हैं और 7 मीठी पूड़ी व्रत रखने वाले व्यक्ति को खानी होती हैं। 7 मीठी पूड़ी, पंचामृत, सुहाग पिटारी, कुछ फल और मिठाई रख करके, कुछ दक्षिणा रखकर किसी ब्राह्मण को दान दे दीजिएगा। और जो हमने पार्थिव परिवार बनाया है इसका आप किसी बड़े बर्तन में गंगा जल और शुद्ध जल मिला करके उसमें विसर्जन कर दीजिएगा। संतान सप्तमी की पूजा सामग्री क्या है इसका भी वीडियो चैनल पर आ चुका है। लिंक आपको ऊपर आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से आप वह वीडियो देख सकते हैं। उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स, संतान सप्तमी का मेरा ये छोटा सा सरल सा वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। साथ ही यदि आप मेरे चैनल Poonam ki Aastha पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे आने वाली सारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम से मिल सके। कमेंट्स बॉक्स में हर हर महादेव, माता पार्वती की जय अवश्य लिखिएगा। धन्यवाद फ्रेंड्स। हर हर महादेव। ओम गौरी शंकराय नमः।